जर्मन सॉफ्टवेयर कंपनी Nemetschek ने भारतीय रियल एस्टेट में बढ़ती जबरदस्त ग्रोथ को देखते हुए मुंबई में ऑफिस खोला है। Nemetschek रियल एस्टेट में डिजाइन से लेकर कंस्ट्रक्शन तक डिजिटल टेक्नोलॉजी मुहैया कराती है। Nemetschek Group के कंट्री वाइस प्रेसिडेंट चटर्जी से खास बातचीत की है हमारे सहयोगी दीपक यादव ने।
आज भी भले ही रेरा आ गया है पूरे देश में, रियल एस्टेट प्रोजेक्ट उसमें रजिस्टर होते हैं, लेकिन अभी भी ट्रांसपेरेंसी का जो है लेवल बहुत नीचे है। तो टेक्नोलॉजी उसमें किस तरह से रोल निभा सकती है, कंज्यूमर को उसको सीधा फायदा कैसे मिलेगा?
मेजर चैलेंजेस जो हम लोगों को पता चला है कि इंडिया में, मोरली टू द India market में जो डेवलपर लोगों में जो डिज़ाइन स्टेज में जहाँ पे टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, उसके बाद जो एंड कंस्ट्रक्शन स्टेज जब हो रहा है, जो कंस्ट्रक्शन प्रोग्रेस हो रहा है, वहाँ पे उस टेक्नोलॉजी का यूसेज कहाँ हो रहा है। वहाँ पे अगर आप बीम बोल, BIM is a building information modelling, जहाँ पे थ्री डी बेस्ड डिज़ाइन होती है, अगर वो डिज़ाइन फेज में वो यूज़ कर रहे हैं टेक्नोलॉजी, कंस्ट्रक्शन साइट में अगर आज के दिन में भी वो ड्राइंग पेपर खोल के साइट इंजीनियर्स उसको रिव्यू करेंगे, सो वो तो डिजिटलाइजेशन का पार्ट नहीं हो पा रहा है। हम लोगों का इनिशिएटिव ये रहेगा कि हम कैसे इस मूवमेंट को आगे बढ़ाए, हम कैसे ये सारे रियल एस्टेट डेवलपर को not only the top level but top down approach कैसे करें, जिसके वजह से द ग्राउंड लेवल पे जो साइट इंजीनियर्स है वो उसके ऊपर फायदा ले पाए, एंड देन उसके बेसिस में प्रोजेक्ट्स ऑन टाइम पे कंप्लीट होगा, और अगर नहीं हो रहा है तो प्रॉपर फोरकास्ट हो पाएगा कि किस बसे, किस वजह से ये नहीं हो पा रहा है, एंड एंड कस्टमर्स जो उनके रहते हैं उनको भी वो चीज़ पता चल जाएगा।